और क्या हाल है मेरी दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है अरवी दम, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। एक बार आपने इस तरीके से अरवी दम को बना के तैयार कर लिया तो ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। बहुत थोड़े समय और बहुत थोड़ी सामग्री के द्वारा ये dam arbi बन के तैयार हो जाती है, जिसका स्वाद बिल्कुल भी अलग होता है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं अरवी के द्वारा तैयार सब्जी रेसिपी। अरवी दम बनाने के लिए सबसे पहले हमने 300 ग्राम अरवी लिया है। इसको अच्छी तरीके से धुल के साफ़ कर लिया, जिसके इसके ऊपर की जो भी मिट्टी वगैरह वो पूरी तरीके से साफ़ हो जाए। जब भी आप अरवी दम बनाने के लिए इस अरवी को लीजिए तो हमेशा छोटी साइज़ की गोल अरवी लीजिए, इससे इस सब्जी का स्वाद बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है और कम गांठों वाली अरवी होती है तो खारिश भी नहीं करती। तो हमने सबसे पहले अरबी को धुल के साफ़ कर लिया। साफ़ करने के बाद अब इसे हमने उबाल के तैयार कर लेना है। तो इसके लिए हमने एक पैन ले लिया। पैन के अंदर सारी अरवी को डाल देते हैं और साथ ही साथ इसके अंदर हमने इतना पानी डालना है कि अरवी अच्छी तरीके से डूबी रहे। उसके बाद इसको हमने गैस के मीडियम फ्लेम पे उबाल आने तक पका के तैयार कर लेना है। जब इसके अंदर उबाल आ जाता है तो गैस की फ्लेम को लो कर देते हैं और करीब पाँच से छः मिनट तक इसको लो फ्लेम पे पका के तैयार कर लेते हैं। और इस तरीके से देखिए कुल मिला के अरवी को हमने सात मिनट तक पका के तैयार किया। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। अरवी अच्छी तरीके से पक गई है, पर ओवर कुक हमने अरवी को बिल्कुल नहीं किया क्योंकि थोड़ी सी ये सब्जी के साथ भी पकेगी। इस पूरी अरवी को हमने एक प्लेट के अंदर निकाल के रख लेना है और रखने के बाद दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं। इसलिए आप अरवी को थोड़ा सा कम ही पका के तैयार करिए, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः मिनट तक। और इस तरीके से देखिए एक पीस अरवी को हमने छील लिया। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी अरवी को भी हम छील के तैयार कर लेते हैं। अब हमने इसकी gravy की तैयारी कर लेनी, तो इसके लिए हमने दो मीडियम साइज़ की प्याज को लिया है। अगर आप बड़ी साइज़ की प्याज लेते हैं तो एक पीस प्याज के द्वारा ही gravy परफेक्ट बन के तैयार होगी। एक मीडियम साइज़ का हमने टमाटर लिया है, चार से पाँच पीस हमने हरी मिर्च लिया है। सब्जी को बनाते समय हमने लाल मिर्च का उपयोग नहीं किया, आप चाहें तो डाल सकते हैं। पाँच से छः पीस हमने लहसुन लिया है और एक इंच अदरक के टुकड़े को कट करके तैयार कर लिया। एक पीस प्याज को हमने तड़के के लिए कट करके तैयार कर लेना है। एक पीस प्याज को हमने अदरक, हरी मिर्च, लहसुन के साथ पीस के पेस्ट की तरह तैयार कर लेना। इस सब्जी को बनाने के लिए 100 ग्राम एकदम से ताज़ी वाली दही ली। ज़्यादा दही हमने पुरानी या खट्टी नहीं लेनी है। एक पीस टमाटर के साथ बाद में दही को पीस के तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले एक पीस प्याज को हमने कट करके तैयार कर लिया। इसको एक मिक्सी के जार के अंदर अदरक, हरी मिर्च, लहसुन के साथ डाल के बिना पानी डाले इसका हमने पेस्ट बना के तैयार कर लेना। तैयार पेस्ट को एक कटोरी के अंदर निकाल के रख लेते हैं और जार के अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इस पानी को भी इसके अंदर डाल देते हैं। इसके अंदर हमने आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल दिया और एक टेबल स्पून इसके अंदर हमने धनिया पाउडर डाल दिया। प्याज के साथ इन दोनों को अच्छी तरीके से हमने मिला के साइड में रख देना है, जिससे मसाले फूल जाते हैं तो सब्जी का स्वाद बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। वापस से हमने उसी जार को ले लिया, उसके अंदर टमाटर को डाल देते हैं और ढक्कन लगा के बिना पानी डाले इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया। अब इसके अंदर जो हमने 100 ग्राम दही ली है, पूरी दही को डाल देते हैं।
और कुछ सेकंड के लिए इसको भी चला लेते हैं। इस तरीके से देखिए टमाटर और दही का पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब जो हमने अरवी को छील के तैयार किया है, एक फॉक की सहायता से इसके अंदर होल कर देते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी अरवी के अंदर भी हमने होल करके तैयार कर लेना है, जिससे जब आप इसकी दम अरवी को बना के तैयार करिए तो सब्ज़ी एकदम से परफेक्ट बन के तैयार होती है। गैस पे हमने एक पैन रख दिया, पैन गर्म हो गया तो इसके अंदर एक टेबल स्पून सरसों का तेल डाल देते हैं। तेल को अच्छी तरीके से गर्म होने देते हैं। उसके बाद इसके अंदर हमने अरवी को डाल देना है और गैस की फ्लेम लो टू मीडियम करके बीच बीच में चलाते हुए इसको कलर चेंज होने तक हमने फ्राई करके तैयार कर लेना है। जब तक ये फ्राई होता है हमने दूसरी तरफ एक दूसरा पैन रख दिया। जब पैन गर्म हो जाता है तो इसके अंदर दो से तीन टेबलस्पून सरसों के तेल को डाल देते हैं। तेल को अच्छी तरीके से गर्म होने देते हैं। उसके बाद इसके अंदर हमने आधा टेबलस्पून अजवाइन को डाल दिया। अजवाइन हाजमे के लिए बहुत अच्छी होती है और अरबी की सब्जी में इसका स्वाद भी बहुत ज़्यादा बढ़िया बन के तैयार होता है। अब जो हमने एक प्याज को कट करके रखा है, पूरी प्याज को इसके अंदर डाल देते हैं। प्याज को गैस की मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट तक हल्का सा कलर चेंज होने तक हमने भून के तैयार कर लेना है। अब इसके अंदर जो हमने प्याज का पेस्ट बना के तैयार किया था, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन के साथ पूरे पेस्ट को इसके अंदर डाल देते हैं और डालने के बाद इसको तड़के के साथ अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। स्वाद के अनुसार इसके अंदर पौना टेबल स्पून नमक को डाल देते हैं। नमक को प्याज के साथ अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। मिलाने के बाद इसको हमने कवर कर देना है और गैस की फ्लेम लो कर देते हैं और इसको बीच बीच में चलाते हुए करीब तीन से चार मिनट तक हमने भून के तैयार कर लेना है, जिससे मसाले अच्छी तरीके से भून के तैयार हो जाएं। और इस तरीके से देखिए मसालों को भूनते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो गए, ये अच्छी तरीके से भुन गए हैं। अब जो हमने टमाटर और दही का पेस्ट बना के तैयार किया था, पूरे पेस्ट को इसके अंदर डाल देते हैं। अच्छी तरीके से इसको भी हमने मिला लेना है। मिलाने के बाद इसको भी हमने कवर कर देना है। इस समय हमने गैस की फ्लेम को मीडियम कर देना। बीच बीच में आप इसको एक से दो बार ज़रूर चला लीजिएगा। और ये इधर जो हमने अरवी को भून के तैयार कर रहे थे, इसको भूनते हुए भी लगभग चार से पाँच मिनट हो गया। देखिए अरवी पे हल्का हल्का स्पॉट पड़ गया है। इतना इसको हमने भून के तैयार करना था। अब इसके अंदर एक टेबल स्पून बेसन को डाल देते हैं और लो फ्लेम पे चलाते हुए करीब एक से दो मिनट तक बेसन को अरवी के साथ भून के तैयार कर लेते हैं। बेसन को बहुत ज़्यादा मत भूनिएगा कि नीचे से जल जाए और सब्जी के स्वाद को ख़राब कर दे। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इधर मसाले को भूनते हुए भी लगभग तीन से चार मिनट हो गया है। अब जो हमने अरवी को फ्राई करके रखा है, पूरी को इसके अंदर डाल देते हैं। मसाले के साथ इसको हमने अच्छी तरीके से मिला लेना है। और जिस पैन के अंदर हमने अरवी को फ्राई करके तैयार किया था, उसके अंदर एक कप पानी को डाल दिया और इस पूरे पानी को हमने सब्जी के अंदर डाल देना है। और इस तरीके से देखिए इसके अंदर दोबारा से उबाल आ गया, इसको हमने कवर कर देना है और करीब पाँच से छः मिनट तक गैस की लो फ्लेम पे इसको पका के तैयार कर लेते हैं।
और इस तरीके से देखिए सब्जी को पकते हुए लगभग चार से पाँच मिनट हो गए, इतना ही इसको हमने पका के तैयार करना था। अब इसके अंदर एक टेबल स्पून के करीब हमने कसूरी मेथी को डाल दिया और चौथाई टेबल स्पून इसके अंदर हमने गरम मसाला डाल दिया। इन दोनों को सब्जी के अंदर अच्छी तरीके से मिला देते हैं। मिलाने के बाद इसको एक मिनट के लिए कवर करके गैस की लो फ्लेम पे पका के तैयार कर लेते हैं। उसके बाद इसके अंदर हमने थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दिया, गैस की फ्लेम को बंद कर दिया। सब्जी को हमने अच्छी तरीके से मिला लिया। मिलाने के बाद आप इसको सर्व कर लीजिए। गर्मा गर्म सब्जी रोटी पराठा पूड़ी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।